श्रीमत भागवद गीता नोमा अध्याय राज विद्या राज गुहयोग श्री भगवान बोले तुझ दोश द्रिष्टी रहित भक्त के लिए इस परम गोपनिय विज्ञान सहित ज्यान को पुनह भली भांती कहूंगा जिसको जानकर तु दुख रूप संसार से मुक्त हो जाएगा यह विज्ञान सहित ज्यान सब विद्याओं का राजा सब रहस्यों का राजा अती पवित्र अती उत्तम प्रत्यक्ष फलवाला धर्म युक्त साधन करने में बड़ा सुगम और अविनाशी है हे परतंप उस उपर्युक्त धर्म में श्रद्धा रहित पुरुष मुझको नाप्राप्त होकर मृत्ती रूप संसार चक्र में भ्रमन करते रहते हैं मुझ निराकार परमात्मा से यह सब जगत जल से बरफ से सद रिश्य परिपूर्ण हैं और सब भूत मेरे अंतरगत संकल्प के अधार स्थित हैं किन्तु वास्तव में मैं उनमें स्थित नहीं हूँ वे सब भूत मुझ में स्थित नहीं हैं किन्तु मेरी इश्वरिय योग शक्ती को देख कि भूतों को धारण पोशन करने वाला और भूतों को उत्पन करने वाला भी मेरा आत्मा वास्तव में भूतों में स्थित नहीं है जैसे अकाश से उत्पन सरवत्र विचरने वाला महान वायू सदा अकाश में ही स्थित है वैसे ही मेरे संकल्प द्वारा उत्पन होने से संपूर्ण भूत मुझमें स्थित हैं ऐसा जान हे अर्जुन कल्पों के अंत में सब भूत मेरी प्रकती को प्राप्त होते हैं अर्थात प्रकती में लीन होते हैं और कल्पों के आदी में उनको मैं फिर रचता हूँ अपनी प्रकती का अंगी कार करके सुभाव के बल से परतंत्र हुए इस संपूर्ण भूत समुदाय को बार-बार उनके कर्मों के अनुसार रचता हूं हे अर्जुन उन कर्मों में असक्ती रहित और उदासीन के सद्रिश्य स्थित मुझ परमात्मा को वे कर्म नहीं बांदते हे अर्जुन अधिश्ठाता के साकाश से प्रकरती चराचर सहित सर्व जगत को रचती है और इस हेतु से ही यह संसार चक्र घूम रहा है मेरे परम भाव को ना जानने वाले मूड लोग मनुष्य का शरीर धारन करने वाले मुझ संपूर्ण भूतों के महान इश्वर को तुछ समझते हैं अर्थाग अपनी योग माया से संसार के उधार के लिए मनुष्य रूप में विचरते हुए मुझ परमेश्वर को साधारन मनुष्य मानते हैं वे व्यर्थ आशा, व्यर्थ कर्म और व्यर्थ ज्यान वाले विक्षिप्त चित, अज्यानी जन, राक्षसी, असूरी और मोहिनी प्रकरती को ही धारन किये रहते हैं परंतु हे कुंती पुत्र दैवी प्राकरती के आश्रित महात्म जन मुझको सब भूतों का सनातन कारण और नाश रहित अक्षर सवरूप जानकर अनन्य मन से युप्त होकर निरंतर भजते हैं वे द्रिण निश्चे वाले भक्त जन निरंतर मेरे नाम और गुणों का कीरतन करते हुए तथा मेरी प्राप्ती के लिए यतन करते हुए मुझको बार बार प्रणाम करते हुए सदा मेरे ध्यान में युक्त होकर अनन्य प्रेम से मेरी उपासना करते हैं दूसरे ज्यान योगी मुझ निर्गुण निराकार ब्रह्म का ज्यान यग्य के द्वारा अभिन भाव से पूजन करते हुए भी मेरी उपासना करते हैं और दूसरे मनुष्ये बहुत परकार से स्थित मुझ विराठ स्वरूप परमेश्वर की प्रतक भाव से उपासना करते हैं क्रतू मैं हूँ, यग्य मैं हूँ, स्वधा मैं हूँ, आउशधी मैं हूँ, मंत्र मैं हूँ, घृत मैं हूँ, अगनी मैं हूँ और हवन रूप क्रिया भी मैं ही हूँ इस संपून जगत का धाता अर्थात धारन करने वाला और कर्मों के फल को देने वाला पिता, माता, पितामा, जानने योगे, पवित्र ओंकार तथा, रिग्रवेद, सामवेद और यजुरवेद भी मैं ही हूँ प्राप्त होने योगे परम धाम, भरन पोशन करने वाला, सबका स्वामी, शुबा शुब का देखने वाला, सबका वास स्थान, शरण लेने योगे, प्रत्यूपकार ना चाकर हित करने वाला, सबकी उत्पत्ती प्रलय का हेतु, स्थिती का अधार, निधान और अविनाशी क कारण भी मैं ही हूँ मैं ही सूरे रूप से तपता हूँ वर्षा का अकर्षन करता हूँ और उसे बरसाता हूँ हे अर्जुन मैं ही अम्रित और मृत्ति हूँ और सत असत भी मैं ही हूँ तीनों वेदों में विधान किये हुए सताम कर्मों को करने वाले सोम रस को पीने वाले पाप रहित पुरुष मुझको यग्यों द्वारा पूझकर स्वर्ग की प्राप्ती चाहते हैं वे पुरुष अपने पुन्यों के फल्स रूप स्वर्ग लोक को प्राप्त होकर स्वर्ग में दिव्वे देवताओं के भोगों को भोगते हैं वे उस विशाल स्वर्ग लोक को भोग कर पुन्य शीन होने पर मृत्यू लोक को प्राप्त होते हैं इस परकार स्वर्ग के साधन रूप तीनों वेदों में कहे हुए स्तकाम कर्म का आश्रे लेने वाले और भूगों की कामना वाले पुरुष बार बार आवा गमन को प्राप्त होते हैं अर्थाद पुन्य के प्रभाव से स्वर्ग में जाते हैं और पुन्य शीन होने पर मृत्यू लोक में आते हैं जो अनन्य प्रेम भक्त जन मुझ परमेश्वर को निरंतर चिंतन करते हुए निशकाम भाव से भजते हैं, उन नित्य निरंतर मेरा चिंतन करने वाले पूर्शों को योग शेम मैं स्वेम प्राप्त कर देता हूं। स्वामी मैं ही हूं। परंतुवे मुझ परमेश्वर को तत्व से नहीं जानते। इसी से गिरते हैं अर्थात पुनरजनम को प्राप्त होते हैं। फल जल आदी अर्पन करता है। उसी शुद्ध बुद्धी निश्काम प्रेमी भक्त का प्रेम पूर्वक अर्पन किया हुआ वह पत्र पुषपादी मैं सगुन रूप से प्रकट होकर पृति सहीत खाता हूं। हे अर्जुन तू जो कर्म करता है जो खाता है जो हवन करता है जो दान देता है और जो तब करता है वह सब मुझे अर्पन कर। इस परकार जिसमें समस्त कर्म मुझ भगवान के अर्पन होते हैं ऐसे सन्यास योग से युक्त चित वाला तू शुबाशुब फल रूप कर्म बंदन से मुक्त हो जाएगा और उनसे मुक्त होकर मुझे को ही प्राप्त होगा। मैं सब भूतों में समभाव से व्यापक हूँ ना कोई मेरा अप्रिये है और ना प्रिये है परंतु जो भग्त मुझको प्रेम से भचते हैं वे मुझ में हैं और मैं उनमें प्रत्यक्ष प्रकट हूँ। यदि कोई अतीशे, दूराचारी भी अनन्य भाव से मेरा भग्त होकर मुझे भचता है तो वे सादू ही मानने योग्य है क्योंकि वे यथार्थ निश्चे वाला है अर्थास उसे भली भांती निश्चे कर लिया है कि परमेश्वर के भजन के समान अन्य कुछ भी नहीं है वह शीगर ही धर्मात्मा हो जाता है और सदा रहने वाली परमशांती को प्राप्त होता है हे अर्जुन तू निश्चे पूर्वक सत्ते जान की मेरा भग्त नश्ट नहीं होता हे अर्जुन स्त्री, वैशे, शुद्र तथा पाप योनी, चंडाल आदी जो कोई भी हो वे भी मेरी शरण होकर परमगती को प्राप्त होते हैं फिर इसमें तो कहना ही क्या है जो पुन्ने शील ब्रामण तथा राज रिशी भगवान मेरी शरण होकर परमगती को प्राप्त होते हैं इसलिए तू सुख रहित और शन भंगूर इस मनुष्य शरीर को प्राप्त होकर न नियुक्त करके मेरे परायन होकर तू मुझको ही प्राप्त होगा। इस परकार उपनिशद ब्रह्म विद्या तथ योग शास्तर रूपी श्रीमद भगवद गीता के श्री कृष्ण अर्जुन समवाद में राज विद्या राज गुहा योग नामक नौमा अध्याय संपूर्ण हुआ।